जो 17 अक्टूबर को पेपर लगा है उसकी दोस्तों बिल्कुल शुद्ध Answer key आज मैं आपको इसमें बता, और आगे आने वाले जो पेपर हैं उनके लिए भी दोस्तों ये महत्वपूर्ण है पेपर। दोस्तों यहाँ पर देखिए पहला प्रश्न है, देखिए बारडोली सत्याग्रह का नेता कौन था? बताइए बारडोली सत्याग्रह का नेता कौन था? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सरदार की उपाधि दी गई थी दोस्तों इसमें, और वो है वल्लभ भाई पटेल। तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए महाराणा सांगा की मृत्यु के बाद कौन मेवाड़ का शासक बना? दोस्तों महाराणा सांगा की मृत्यु है ये दोस्तों 1527 में हो गई थी, ठीक है। और उसके बाद में दोस्तों 1528 से लेके और 1531 तक शासक बना था कौन? रतन सिंह, ठीक है। और दोस्तों 31 के बाद में शासक बना था राणा विक्रमादित्य। तो यहां पर अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तीन नंबर का प्रश्न है, तेजाजी की पत्नी का नाम था। दोस्तों तेजाजी की पत्नी का नाम क्या था? राइट आंसर हो जाएगा पेमल दे है, ये तेजाजी की पत्नी का नाम था दोस्तों, ठीक है। चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए मेवाड़ क्षेत्र का कौन सा नृत्य जो सावन भादो मास में 40 दिन तक किया जाता है? दोस्तों 40 दिन तक कौन सा नृत्य किया जाता है? तो वो है गौरी नृत्य। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, गौरी नृत्य। पांच नंबर का प्रश्न इसमें देखिए 1.5 सेमी व्यास और दो जीरो पॉइंट दो सेमी मोटाई वाले कुछ सिक्कों को एक समकोणीय बेलन बनाने के लिए पिघलाया जाता है जिसकी ऊंचाई 8 सेमी और व्यास 6 सेमी है। तो सिक्कों की संख्या ज्ञात कीजिए। दोस्तों इसमें सिक्कों की संख्या है वो 640 होगी। जिसने भी 640 किया है उसका ये सही उत्तर है। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। सिक्स नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सी रचना कालिदास की नहीं है? दोस्तों कौन सी रचना कालिदास की नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ऋतुसंहार है, रघुवंश है, मेघदूत है, लेकिन मृच्छकटिकम नहीं है, यह शूद्रक की रचना है। यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए किस लोकदेव का जन्म, किस लोक देवता का जन्म ऊंडू काश्मीर गांव जिला बाड़मेर में हुआ? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा रामदेव जी का जन्म है वो ऊंडू काश्मीर गांव में हुआ था जो बाड़मेर में है। तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आठ नंबर का प्रश्न है, कालीबंगा का उत्खनन कार्य कितने स्तरों में किया गया? दोस्तों कालीबंगा का जो उत्खनन कार्य है वो पांच स्तरों में किया गया है। कितने? पांच स्तरों में। यहां पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए नौ नंबर का प्रश्न है, दो पुरुष और पांच महिलाएं मिलकर किसी कार्य को चार दिन में पूर्ण करते हैं, जबकि चार पुरुष और चार महिलाएं मिलकर उसी कार्य को तीन दिन में पूर्ण करते हैं, तो एक महिला को अकेले उसे पूर्ण करने में कितने दिन लगेंगे? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें, इसमें छत्तीस दिन लगेंगे। जिसने भी छत्तीस दिन के ऊपर टिक लगाया है उन सभी का सही है। तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए मार्च 1948 में किन चार राज्यों को जोड़कर मत्स्य संघ का निर्माण किया गया?
ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, A B C D, Alwar, Bharatpur, Dholpur, Karauli. यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे निम्न में से कौन सी सैनिक छावनी राजपुताना में स्थित नहीं थी? दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा टोंक। देखिए छह सैनिक छावनियां थी जिसमें टोंक नहीं थी, तो यहाँ पर अपना इसमें तीन नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, सरदार पटेल को किस देशी राज्य के विरुद्ध पुलिस कार्रवाई करनी पड़ी? दोस्तों किस राज्य के विरुद्ध पुलिस कार्रवाई करनी पड़ी? राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है हैदराबाद। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, हैदराबाद इसका सही उत्तर। आगे देखिए, एक पासे की तीन भिन्न भिन्न स्थितियां नीचे दिखाई गई है। दोस्तों यहाँ पर अपने को बताना है कि एक के विपरीत क्या है। दोस्तों यहाँ पर आपको कॉमन दिख रहा होगा, इसमें दो और इसमें दो, ठीक है। तो दोस्तों दो दो ऐसे लिख दीजिए, फिर इसको क्लॉकवाइज घुमाइए। क्लॉकवाइज घुमाओगे तो दोस्तों इधर तो आ जाएगा पाँच और इधर आ जाएगा एक, यानी कि एक के सामने क्या आएगा पाँच। तो यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, हुमायूं हुमायूं कौन से ईरानी चित्रकार या कलाकार को अपने साथ भारत लाया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा मीर सैयद अली। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए पंद्रह नंबर का प्रश्न है, एक चेरी जो एक दिन हमारे मुंह में गिरेगी अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में अवध के लिए यह किसने कहा था? दोस्तों ये कहा था अवध के लिए किसने? लॉर्ड डलहौजी ने। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, लॉर्ड डलहौजी ने कहा था। आगे देखिए सोलह नंबर का प्रश्न है, यदि सत्ताईस एक्स वाई बराबर दो सौ तियालीस और सात एक्स वाई सॉरी सात एक्स प्लस वाई चौबीस सौ एक हो तो एक्स और वाई का मान क्या होगा? दोस्तों एक्स और वाई का अपने को यहाँ पर मान बताना है, तो यहाँ पर देखिए एक्स बराबर सत्रह बटे छः और वाई बराबर सात बटे छः, ठीक है दोस्तों ये अपना इसमें क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आ, सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे किस सभ्यता स्थल में उत्खनन से चांदी के आठ पंचमारक मुद्राएं मिली हैं? आठ पंचमारक मुद्राएं मिली हैं, तो कहाँ से मिली है दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा बैराट से। यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर ऑप्शन सही उत्तर। अट्ठारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, यदि माध्य बराबर तीन माध्यिका माइनस बहुलक एक्स तो एक्स बराबर है दोस्तों, तो एक्स बराबर है तो दोस्तों ये एक बटा दो के, तो यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए निम्नलिखित संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या है, निम्नलिखित संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या है तो दोस्तों सबसे बड़ी संख्या है जीरो पॉइंट आठ स्क्वायर। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट आठ स्क्वायर। आगे देखिए बीस छात्रों ने एक तार का व्यास सेमी में निम्न प्रकार ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे ये दे रखे हैं, तो यहाँ पे देखिए तो सत्रह की बारंबारता पंद्रह की बारंबारता से कितनी अधिक है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें बताइए कितनी अधिक है, तो दोस्तों इसमें चार अधिक है। तो यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए श्रीनिवास शास्त्री जी के देवधर, एन एम जोशी और हृदयनाथ कुंजरू किस संस्था से संबंधित थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अखिल भारतीय उदार संघ से संबंधित थे। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बाईस नंबर का प्रश्न है, एक समवर्तीय शंकु की ऊंचाई तीस सेमी है। इस शंकु के आधार के समांतर एक समतल द्वारा उच्चतम सिरे से एक छोटा शंकु काटा जाता है। यदि छोटे शंकु का आयतन दिए गए शंकु के आयतन का एक बटा सत्ताईस है तो आधार से कितनी ऊंचाई पर शंकु काटा गया? इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो है बीस सेमी। ठीक है, यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा बीस सेमी। आगे देखिए यहाँ पे यदि किसी गोले के अर्धव्यास को तीन मीटर बढ़ा दिया जाए तो उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल एक हजार छप्पन वर्ग मीटर बढ़ जाता है। गोले का सॉरी गोले की आरंभिक त्रिज्या है तो दोस्तों गोले की आरंभिक त्रिज्या 12.5 मीटर है। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए ए बी सी डी ई और एफ एक परिवार के छह सदस्य हैं। बी का या की पति पत्नी सी है, ई की माता एफ है, एफ की पुत्री डी है, ई का ई ए का बच्चा या बच्ची है और सी का पुत्र ए है। इस परिवार में दो दंपति हैं। निम्न में से कौन सा एक सही है? दोस्तों कौन सा एक सही है? तो इसमें देखिए ई बी की या का पौत्र या पौत्री है। यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पे 25 नंबर का प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय राजपुताना के एजीजी कौन थे? दोस्तों राजपुताना के एजीजी थे agent to governor general George Patrick Lawrence. यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए। बहुत बेहद शानदार पेपर है ये। देखिए छब्बीस नंबर का प्रश्न है, अंग्रेजी के किस परिभाषिक शब्द का समानार्थक हिंदी शब्द सही नहीं है? दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पे दिख रहा होगा टेम्परामेंटल, यहाँ पे कलह प्रिय। दोस्तों यहाँ पे कलह प्रिय नहीं होता, टेम्परामेंटल का मतलब होता है स्वभाव। क्या होता है? स्वभाव। ये यहाँ पे गलत दे रखा है इसलिए दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए प्र उपसर्ग से रहित शब्द है तो कौन सा है? यहाँ पे देखिए अप्रकाशित, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा?
एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, किस शब्द में एक से अधिक बार संधि प्रयुक्त हुई है? एक से अधिक बार संधि प्रयुक्त हुई है तो दोस्तों वो हुई है प्रोत्साहन में। चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा प्रोत्साहन में। आगे देखिए, किस विकल्प में पुरुष या पुरुष शब्द युग्म का अर्थभेद सही नहीं है? दोस्तों यहाँ पर सही नहीं है पूछा है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा श्रेष्ठ और नापतोल। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य है। व्याकरण की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य है। देखिए, वे जान, वह जानते हैं कि ऐसा हो सकता है, वह नहीं, वे जानते हैं कि ऐसा हो सकता है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब यहाँ पे अपन इंग्लिश ग्रामर से संबंधित प्रश्न है वो पढ़ेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पे इकतीस नंबर का प्रश्न है, choose the correct tense from the blanks. दोस्तों यहाँ पे अपने को खाली स्थान भरना है। देखिए, how long you wearing glasses, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका बिल्कुल सही उत्तर है वो हो जाएगा इसमें हैव यू बीन. तो यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। हैव यू बीन जिसने भी किया है उन सभी का सही है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे वापस दोस्तों खाली स्थान भरना है। यहाँ पर देखिए, he doesn't behave well, he hopes to get votes. तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नेवरदलेस। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर का ऑप्शन सही, जिसने भी किया है उन सभी का सही है दोस्तों ये, ठीक है। आगे देखिए, choose the word which does not have the same suffix. दोस्तों यहाँ पे देखिए एज द रिमेनिंग थ्री, तो, तो, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें नॉइज, इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें, ठीक है। यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए यहाँ पर देखिए, choose the correct indirect sentence for the following direct sentence. यहाँ पर सेंटेंस दे रखा है, she said who the who's the best player, who's the best player. तो दोस्तों यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सा, तो दोस्तों देखिए she asked me, she asked me who was the best player, ये अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा, एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। यहाँ पर देखिए पैंतीस नंबर का प्रश्न है, choose the correct passive voice sentence. दोस्तों यहाँ पर देखिए people consider that he got more than what he deserved. दोस्तों इसमें आपको है वो कॉमन अंक मिलने वाला है क्योंकि ये प्रश्न है वो गलत दे रखा है यहाँ पे ऑप्शन में, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे छत्तीस नंबर का प्रश्न है, राजस्थान सरकार ने शहरी क्षेत्रों में रहने वाले जरूरतमंद लोगों को प्रतिवर्ष सौ दिन का रोजगार प्रदान करने के लिए कौन सी योजना का आरंभ किया है? तो वो है दोस्तों इंदिरा गांधी शहरी ग्रामीण रोज, सॉरी इंदिरा गांधी शहरी रोजगार योजना। तो यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान सरकार द्वारा किस वर्ष राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल की स्थापना की गई? दोस्तों 2005 में राजस्थान स्टेट ओपन स्कूल की स्थापना की गई। यहाँ पर तीन नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, कौन सी दिनांक एवं वर्ष को निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 लागू किया गया? दोस्तों ये 1 अप्रैल 2010 को लागू किया गया। चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए दोस्तों, विभिन्न लोकसभाओं में पद ग्रहण करने वाले वक्ताओं के नाम के अनुक्रम को ठीक करें। दोस्तों ये अनुक्रम है वो ठीक होगा दोस्तों, सरदार हुकुम सिंह, बलीराम भगत, के एस हेगड़े और रबी रे, ये क्रम है, ये दोस्तों बिल्कुल सही है। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे चालीस नंबर का प्रश्न है। चालीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित में से कौन सी एक अच्छे नेतृत्व की विशेषता नहीं है? दोस्तों कौन सी एक अच्छे नेतृत्व की विशेषता नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको डायरेक्ट उत्तर बता रहा हूँ। इसमें देखिए यह उच्च प्रत्ययकारी एवं उच्च नियंत्रणकारी है, तो यहाँ पर अपना तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे इकतालीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए घोड़े की नाल की आकृति वाली रामगढ़ पहाड़ी राजस्थान में कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये राइट आंसर हो जाएगा, वो है शाहबाद उच्च भूमि में। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए बयालीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य राजस्थान फिल्म पर्यटन प्रोत्साहन नीति 2022 का हिस्सा नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए कौन सा हिस्सा सही नहीं है वो अपने को यहाँ पर बताना है। डायरेक्ट बता रहा हूं दोस्तों, राजस्थान पर्यटन विकास निगम और राजस्थान राज्य होटल निगम की संपत्तियों में आवास पर 50% की छूट है, ना कि 30% की। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तियालीस नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत ने बीजिंग में आयोजित शीतकालीन ओलंपिक 2022 का राजनयिक बहिष्कार किया था, बिल्कुल सही है। भारत के साथ गालवान घाटी संघर्ष में शामिल एक चीनी सैनिक को ओलंपिक मशाल वाहक के रूप में चुनने के विरोध में ऐसा किया गया था, बिल्कुल सही है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ए और बी दोनों सत्य है। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, किसी राज्य के स्त्री निधि क्रेडिट कोऑपरेटिव फेडरेशन के साथ एक समझौता ज्ञापन एमओयू के बाद राजस्थान में सहकारी क्षेत्र में पहला महिला संचालित वित्तीय संस्थान स्थापित किया जा रहा है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें तेलंगाना में। दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर तेलंगाना में। आगे देखिए, राजगढ़ अजमेर एवं देवगढ़ उदयपुर किनके निक्षेपों के लिए जाने जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गार्नेट तांबड़ा के लिए। यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, R S C E R T का कौन सा अनुभाग डाइट फैकल्टी के लिए सेवारत प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन करता है? इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, वो है दोस्तों शिक्षक शिक्षा अनुभाग। यहाँ पर तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण की रक्षा के लिए उल्लेखित पांच आर में से एक है? तो पांच आर में से एक है तो वो है दोस्तों इसमें रिफ्यूज। तो यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, रिफ्यूज। ठीक है, जिस किसी ने भी दो नंबर का ऑप्शन किया है उन सभी का सही है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी नदियों का उद्गम राजस्थान से नहीं हुआ है? दोस्तों देखिए, चंबल और माही, इन दोनों नदियों का जो उद्गम है वो दोस्तों कहाँ से होता है? मध्य प्रदेश से। राइट आंसर हो जाएगा बी और सी इसमें, और बी और सी कौन से ऑप्शन में है? यहाँ पे क्या पूछा है? नहीं हुआ है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ए और सी, ए और सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए और सी का उद्गम है वो मध्य प्रदेश से हुआ है। आगे देखिए, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने किस ठोस रॉकेट बूस्टर का स्थैतिक परीक्षण सफलतापूर्वक किया है, जो कि भूतुल्यकालिक उपग्रह प्रक्षेपण यान एम के थर्ड के, के एस दो सौ रॉकेट बूस्टर का मानव रेटेड संस्करण है? तो वो है दोस्तों एच एस दो सौ, एच एस दो सौ। ठीक है, तो अपना इसमें राइट आंसर एक नंबर ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, इन्वेस्ट राजस्थान 2022 सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? दोस्तों ये आयोजन किया गया कहाँ पर है? तो ये जयपुर में किया गया। दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित में से राजस्थान में कौन से टाइगर रिजर्व है? दोस्तों सरिस्का, रामगढ़, विषधारी, मुकुंदरा और रणथंभौर, ये चारों ही दोस्तों टाइगर रिजर्व हैं। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए बी सी डी, चारों ही सत्य हैं इसमें। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे बावन नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी योजना समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत आवर्त नहीं है? दोस्तों देखिए, समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत आवर्त नहीं है, तो सिर्फ और सिर्फ आपको सही उत्तर चेक करना है। राइट आंसर हो जाएगा व्यावसायिक शिक्षा नहीं है दोस्तों इसमें। ठीक है, यहाँ पर चार नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राजस्थान अक्षय ऊर्जा निगम ने राजस्थान में ए, राजस्थान में दस हजार मेगावाट क्षमता का मेगा अक्षय ऊर्जा पार्क विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से किस संगठन के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है Adani thermal power limited, Adani thermal power limited. तो यहाँ पर अपना चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी प्रबंधन की विशेषता है? तो कौन सी प्रबंधन की विशेषता है? तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, लक्ष्यपरक, सार्वभौमिक, सामाजिक प्रक्रिया, सत्तात्मक व्यवस्था। तो दोस्तों ये सभी हैं, ये प्रबंधन की विशेषता है। कूट भाषा में अपने को उत्तर देना था, इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर का ऑप्शन सही, ए बी सी डी चारों ही इसमें क्या है, सत्य है।
आगे देखिए, जुलाई 2022 में राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण और राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण द्वारा आयोजित अठारहवें अखिल भारतीय विधिक सेवा प्राधिकरण के दो दिवसीय सम्मेलन के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया? दोस्तों, वो मोबाइल ऐप है जिसका नाम है न्यायरो साथी। तो यहाँ पर अपना इसमें एक नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, न्यायरो साथी। आगे देखिए, राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? दोस्तों, कौन सा कथन इसमें गलत है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों, यहाँ पर देखिए, इसमें मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ। देखिए, वित्तीय आपातकाल की घोषणा सामान्यतः दो माह की अवधि के लिए प्रभावी रहती है, ये गलत हो जाएगा। यहाँ पर अपना इसमें चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, वित्तीय, सॉरी, यहाँ पर देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन और ऑक्सीजन के द्रव्यमान का अनुपात कितना है? दोस्तों, ये अनुपात है एक अनुपात दो। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, एक अनुपात दो। आगे देखिए, सुमेलित करना है दोस्तों। देखिए, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से संबंधित। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपको दिख रहा होगा सतर्कता आयोग, विधि आयोग, वित्त आयोग और योजना आयोग। योजना आयोग की स्थापना दोस्तों आप सभी को पता है उन्नीस सौ पचास में की गई थी योजना आयोग की स्थापना, ठीक है। और दोस्तों वित्त आयोग की जो स्थापना है ये उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी, ठीक है। विधि आयोग की जो स्थापना है वो दोस्तों उन्नीस सौ पचपन में की गई थी। सतर्कता आयोग की स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी और योजना आयोग की स्थापना उन्नीस सौ पचास में की गई थी। दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर होना चाहिए चार तीन एक दो, चार तीन एक दो, यानी कि चार नंबर का ऑप्शन अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, संविधान के अनुच्छेद पाँच के तहत भारत में प्रत्येक व्यक्ति को नागरिकता देने के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन इसमें सही है वो अपने को यहाँ पर बताना है। दोस्तों यहाँ पर देखिए, डायरेक्ट उत्तर बता रहा हूँ। देखिए इनमें से कोई नहीं, डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए कूट भाषा में भी केवल डी नंबर का सही है, चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका, ठीक है। जिस किसी ने भी केवल डी सही है किया है उन सभी का सही है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक शैक्षिक प्रबंधन का मुख्य तत्व नहीं है? मुख्य तत्व दोस्तों इसमें ध्रुवीकरण नहीं है, बाकी तीनों है। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए इकसठ नंबर प्रश्न है, आरटीई अधिनियम 2009 की कौन सी धारा यह कहती है कि प्रत्येक माता-पिता या संरक्षक का यह कर्तव्य होगा कि वह आसपास के विद्यालयों में कोई प्रारंभिक शिक्षा के लिए अपने यथास्थिति बालक या प्रतिपाल्य का प्रवेश कराए या प्रवेश दिलाए। तो दोस्तों वो है धारा 10 के तहत। राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर का ऑप्शन सही, धारा 10 के तहत। आगे देखिए, पशु गणना 2019 के अनुसार राजस्थान की कुल पशुधन संख्या है। तो दोस्तों वो राजस्थान की कुल पशुधन संख्या है पाँच सौ अड़सठ पॉइंट जीरो एक लाख, पाँच सौ अड़सठ पॉइंट जीरो एक लाख। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राजस्थान सरकार ने किस जिले में एक पैरा स्पोर्ट्स अकादमी स्थापित करने का निर्णय लिया है? राजस्थान सरकार ने किस जिले में एक पैरा स्पोर्ट्स अकादमी स्थापित करने का निर्णय लिया है? इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें दोस्तों जोधपुर में स्थापित करने का निर्णय लिया है। यहाँ पर है चार नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राजस्थान के तपेदिक यानी कि टीबी रोगियों को वित्तीय पोषण और शैक्षिक सहायता प्रदान करने के लिए राजस्थान सरकार ने निम्नलिखित में से कौन सी योजना शुरू की है? तो वो योजना है दोस्तों राजस्थान निक्षय संबल योजना। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, राजस्थान निक्षय संबल योजना। आगे देखिए, राजस्थान देश में कच्चे तेल का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। देश में राज्य का कुल कच्चे तेल का उत्पादन कितना है? दोस्तों देश में राज्य का कुल कच्चे तेल का उत्पादन कितना है? तो दोस्तों 20 प्रतिशत से अधिक देश में। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। छियासठ नंबर का प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षर जनसंख्या निम्नलिखित में से किन जिलों में पाई जाती है? राइट आंसर हो जाएगा, बताइए कौन से जिलों में पाई जाती है? दोस्तों जयपुर, झुंझुनू और कोटा में पाई जाती है। तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे सिक्सटी सेवन नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन अग्नाशय द्वारा स्रावित नहीं किया जाना? अग्नाशय द्वारा स्रावित नहीं किया जाना है तो दोस्तों वो है यहाँ पर कौन सा? दोस्तों वो है रिलैक्सिन। तो यहाँ पर अपना इसमें तीन नंबर का ऑप्शन राइट आंसर रिलैक्सिन, ठीक है। आगे देखिए 68 नंबर प्रश्न है, ग्रामीण गौरव पथ फ्लैगशिप योजना का उद्देश्य निर्माण करना है। ग्रामीण गौरव पथ फ्लैगशिप योजना का उद्देश्य निर्माण करना है। इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों ग्राम पंचायत मुख्यालय में सीमेंट कंक्रीट की सड़कों का। यहाँ पर दो नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 69 नंबर का प्रश्न है, 40 किग्रा द्रव्यमान वाली एक लड़की 6 मीटर प्रति सेकंड के क्षितिज वेग से घर्षण रहित पहियों वाली स्थिर गाड़ी पर कूदती है। यदि गाड़ी का द्रव्यमान 4 किग्रा है तो निकाय का अंतिम वेग होगा, बताइए। तो वो होगा दोस्तों 5.25 मीटर सेकंड। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन सही। जिसने भी ये उत्तर किया है उन सभी का सही है। आगे देखिए, किस संविधान संशोधन ने यह निश्चित किया कि प्रधानमंत्री को मिलाकर मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा सदस्यों की कुल संख्या की 15% से अधिक नहीं हो सकती? राइट आंसर हो जाएगा, ये तो सभी को पता होगा। इक्यानवां संविधान संशोधन अधिनियम 2003 में यह निश्चित किया गया था कि लोकसभा सदस्यों में मंत्रियों की जो संख्या है वो 15% से अधिक नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर तीन नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद के अंतर्गत चल रहे समग्र शिक्षा अभियान की गवर्निंग काउंसिल में किस विश्वविद्यालय के कुलपति को सदस्य बनाया गया है? बताइए, किस विश्वविद्यालय के कुलपति को सदस्य बनाया गया है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है शैक्षिक योजना एवं प्रशासन राष्ट्रीय विश्वविद्यालय नई दिल्ली के कुलपति को सदस्य बनाया गया है। यहाँ पर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, कार्बन के निम्नलिखित यौगिकों में से किसका गलनांक अधिकतम है? तो दोस्तों गलनांक है वो अधिकतम एसिटिक अम्ल का है। चार नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा एसिटिक अम्ल का। 73 नंबर प्रश्न है, भारतीय सेना ने हाल ही में किस देश की सेना के साथ राजस्थान में अपना संयुक्त सैन्य अभ्यास अल नजय आयोजित किया है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है ओमान में। यहाँ पर चार नंबर का ऑप्शन सही उत्तर ओमान में। आगे देखिए, कौन सी कक्षाओं के पाठ्यपुस्तक के मुद्रण एवं वितरण का कार्य राजस्थान राज्य पाठ्यपुस्तक मंडल द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों ये पहले एक से आठ तक करता था, लेकिन अब एक से बारह तक करने लग गया है। यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर दो नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, मोठ ग्वार बाजरा किस प्रकार की फसलें हैं? तो दोस्तों ये खरीफ की फसलें हैं। यहाँ पर एक नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। तो दोस्तों पेपर है, इसका लेवल फ़र्स्ट ग्रेड के लेवल जैसा ही है, ठीक है।